Angel One सबसे अच्छा ब्रोकर क्यों है? तो एक बार देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड की गई है। तो यहाँ पर जो होम है उसके साइड में आपको न्यूज़ सेक्शन मिलता है, उसमें आपको सारी तरह की न्यूज़ प्रोवाइड की जाती है। Watch list news, portfolio news, कौन सा शेयर कितना चल रहा है। Angel One पर आपको होम पर ही निफ्टी और बैंक निफ्टी के प्राइजेस मिल जाते हैं और पोर्टफोलियो भी होम पर ही देखने को मिल जाता है कि आपने कितना अमाउंट इन्वेस्ट किया है और आपको कितना प्रॉफिट या लॉस हो रहा है। नीचे आईपीओ के कौन कौन से आईपीओ लॉन्च होने वाले हैं, कौन से आने वाले हैं और कौन से चल रहे हैं। म्यूचुअल फंड से रिलेटेड आपको जिस भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना हो वो आप Angel One पर ही कर सकते हैं। ईटीएफ से रिलेटेड कि आप global market, gold, silver, डेप्ट, स्मार्ट बेटा, सेक्टर, इक्विटी, इनसे रिलेटेड आप ईटीएफ में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो गोल्ड का ऑप्शन भी दिया गया है। तो आप Angel One पर IPO, mutual fund, stock SIP, gold bond, ETFs सभी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर डिस्कवर स्टॉक्स में हाईएस्ट रिटर्न, सेक्टोरल थीम्स में कि कौन सा सेक्टर अभी चल रहा है, कौन सा नहीं चल रहा है, एक वीक के अंदर हाईएस्ट परफॉर्म कौन से शेयर ने किया है, टॉप गेनर्स कौन से रहे वन डे के अंदर, और high market cap, low P ratio, high dividend yield कि कौन से शेयर सबसे ज़्यादा डिविडेंड प्रोवाइड करवाते हैं। ब्लूएस्ट ऑफ ब्लू चिप्स, जो ब्लू चिप वाली कंपनीज है उनके बारे में बताया गया है, जिनका मार्केट कैप पचास हज़ार करोड़ से ज़्यादा होता है, वो ब्लू चिप कंपनीज होती है। नीचे लिस्ट ऑफ स्टॉक्स में the bull cartel, under valued companies, magic formula, coffee can portfolio. अगर आप फ्यूचर और ऑप्शन में ट्रेड करना चाहते हैं तो होम पर ही आपको इंस्टा ट्रेड एफ एन ओ की फैसिलिटी दी गई है, जिसमें Nifty, bank Nifty, fin Nifty और इसके अलावा भी आप जो भी ऐड करना चाहते हैं शेयर्स वगैरह, उन सबका ऑप्शन है। और यहीं से आप बाय कॉल पर क्लिक करके कॉल ऑप्शन बाय कर सकते हैं, बाय पुट पर क्लिक करके आप पुट ऑप्शन बाय कर सकते हैं। तो क्विक ट्रेड के लिए ये वाली फैसिलिटी यहाँ पर दी गई है होम पर, इंस्टा ट्रेड एफ एन ओ वाली। और यहाँ पर जो Angel One के जो एक्सपर्ट्स है वो एक एडवाइजरी भी देते हैं कि कौन सा शेयर अच्छा परफॉर्म करेगा, कौन सा पोर्टफोलियो भी बताते हैं। नीचे जीटीटी ऑर्डर है, जीटीटी ऑर्डर होता है जिसमें आप पहले ही ट्रिगर प्राइस लिख देते हैं, टारगेट लिख देते हैं, स्टॉप लॉस लिख देते हैं, कब बाय करना है, कब सेल करना है, सारा आप लगा के छोड़ देते हैं। और ये एक साल तक रहता है या फिर जितना मतलब वैलिडिटी एक साल तक होती है। अगर आप एक साल के लिए भी इसको लगा के छोड़ देते हैं और फिर देखते नहीं है तो। ट्रेड इजी के अंदर ट्रेड इजी के अंदर आपको सिखाया जाएगा how to start in stock market, investment कैसे करना है, मतलब सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सिखाई जाएगी। तो बिगिनर्स के लिए Angel One अच्छा है। यहाँ पर आपको ट्रेडिंग करने के साथ ट्रेडिंग सिखाई भी जाएगी और एडवाइजरी भी दी जाएगी कौन सा स्टॉक लेना है, कौन सा नहीं लेना है। आप Angel One से स्टॉक एसआईपी भी शुरू कर सकते हैं। मतलब एसआईपी होती है जिसमें मंथली आप एक अमाउंट होता है जो इन्वेस्ट करते हैं।
यहाँ पर ट्रेड बडी का ऑप्शन है, इसमें आप top intraday trades, daily market analysis, expiry trades, learn future and option trade, mutual funds, power features, मतलब जो सारे एनालिसिस या फिर जो भी स्ट्रेटजी होती है वो सारी आपको ट्रेड इजी पर सिखाई जाएगी या ट्रेड बडी पर सिखाई जाएगी। ये यहाँ पर वीकली एक्सपायरी, फिन निफ्टी का weekly expiry analysis, trade tube, सारे ऑप्शंस है। एंजल वन लर्निंग सेंटर में भी सेम वही है, इन्वेस्टर, बिगिनर्स, ट्रेडर्स के लिए फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस है। यहाँ पर आपको एंजल वन के पेज पर लाइव ट्रेडिंग भी सिखाई जाएगी ऑप्शंस की। एक्सटर्नल सर्विसेज में एक्सपर्ट्स के पोर्टफोलियोज मिलेंगे और यहाँ पर जो वेस्टेड का ऑप्शन है इसमें आप एंजल वन से ही यूएस के स्टॉक्स जैसे Amazon, Tesla, Facebook, Google, Microsoft, इन सब पर इन्वेस्ट कर सकते हैं और शायद बिटकॉइन पर भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं वेस्टेड को एक्टिवेट करके। एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना होगा कि इसमें जो स्टार्ट के वाई सी प्रोसेस है इस पर क्लिक करके आप एंजल वन से ही ट्रेड कर सकते हैं ई टी एफ, बिटकॉइन और यूएस स्टॉक्स में। तो ये था होम। यहाँ पर नोटिफिकेशन में आपको इक्विटी रिकमेंडेशन आती है कि आप शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म या फिर इन्वेस्टमेंट के लिए कौन सा शेयर बाय करें, कौन सा सेल करें। मार्केट अपडेट्स के अंदर आते हैं कि कब ट्रेडिंग हॉलीडे है और कब ट्रेडिंग सेशन है। और वॉच लिस्ट में आपको यहाँ पर पांच वॉच लिस्ट मिलेगी जिसमें आपको पचास पचास स्टॉक्स ऐड करने का ऑप्शन है। डिस्कवर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको 52 week high, top gainers, all time high, top losers, highest return, bullish market movers, 52 week low, मतलब ये सारे स्ट्रेटजी और टेक्निकल एनालिसिस से रिलेटेड स्टॉक्स का लिस्ट मिलेगा यहाँ पर। टॉप गेनर्स में आर वी एन एल, इरकॉन, ये वाली कंपनीज है या शेयर्स है। सबके अकॉर्डिंग फंडामेंटल एनालिसिस होता है, टेक्निकल एनालिसिस होता है, उसके अकॉर्डिंग आपको सारी लिस्ट यहीं पे मिल जाएगी। पीई, प्राइस अर्निंग रेशियो वाला पोर्टफोलियो, लो रिस्क, तो ये डिस्कवर के अंदर था। और ऑप्शन ट्रेडिंग में आपको यहाँ पर charts, option chain, O I analytics का ऑप्शन दिया है और यहीं पर कॉल पुट का दिया है और Nifty bank Nifty, fin Nifty, और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप इसमें mid cap Nifty, bank x जो भी ऐड करना चाहे वो कर सकते हैं। पोर्टफोलियो में आपको अंदर यहाँ पर आपको profit and loss, trades and charge, S I P order book, stock S I P, stock pledging, activate D D P I का ऑप्शन मिलता है।
म्यूचुअल फंड्स का ऑप्शन है, आप इसमें म्यूचुअल फंड्स का ऑप्शन है, गोल्ड बॉन्ड्स का है, एडवाइजरी का भी है। ऑर्डर्स में आपका जो आप ऑर्डर्स लगाते हैं वो है। अकाउंट के अंदर आपको यहाँ पर स्टॉक प्लेसिंग की फैसिलिटी दी गई है, पे लेटर की फैसिलिटी दी गई है। अगर आपके अकाउंट में पैसे नहीं है तो आप बाय करके उसको बाद में भी पे कर सकते हैं कुछ चार्जेस के साथ। ट्रेड्स एंड चार्ज का ऑप्शन दिया गया है, इसमें आपको हर ट्रेड का चार्ज कितना लगा है सब पता लगेगा। स्टेटमेंट एंड लेज़र में आपको जो भी एक्स्ट्रा चार्ज होते हैं, जैसे डीपी चार्जेस होते हैं, अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज होता है, उसके बारे में डिटेल दी गई है। एक दिन में कितने का ट्रेड हुआ, सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। Angel One में सबसे अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर कोई भी हिडन चार्ज नहीं है, सारे चार्जेस आपको पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ यहीं पे दिख जाते हैं। जैसे आपने ये वाले शेयर्स ख़रीदे हैं तो यहाँ पे charge nine zero point nine four है, और ये वाला शेयर्स ये भी इसको भी सेल किया है या जो भी किया है इसका भी जीरो पॉइंट सेवन वन, ये ये इक्विटी वाले शेयर्स है, इनके चार्जेस है ये। और जो एफ एन ओ ट्रेडिंग है उसका चार्जेस तो है ही सही, जैसा कि मैंने बताया था आपको बीस बीस रुपये। तो एक बार चार्जेस पर बात कर लेते हैं कि Angel One में अकाउंट कैसे खोलना है और क्या इसका प्रोसेसिंग रहेगा। Angel One पर अकाउंट ओपन करने के लिए कोई चार्जेस नहीं है, फ्री अकाउंट ओपन होगा। अकाउंट ओपनिंग जो चार्ज होता है वो फ्री है, फ्री में अकाउंट ओपन होगा। और जो डिली-, इक्विटी डिलीवरी होती है, आई मीन जो इक्विटी ट्रेडिंग होती है वो भी फ्री होती है। बस इसमें जो डीपी चार्जेस होते हैं वो तो हर एप्लीकेशन में होता है डीपी चार्ज तो। और अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज एक साल तक फ्री है और उसके बाद बीस रुपये पर मंथ डिडक्ट होंगे। शेयर्स को प्लेस करते हैं तो उस पर बीस रुपये लगेंगे। अगर आप इक्विटी में ट्रेड कर रहे हैं तो एक बार इसके चार्जेस यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर चार्ज है zero point nine four, zero point seven one, thirteen, zero point three three और थ्री तीन, मतलब वही चार्जेस वही होते हैं, तीन चार रुपये, एक दो रुपये। बट जो डीपी चार्ज होता है वो बीस रुपये होता है। तो इस वजह से Angel One पर इक्विटी ट्रेडिंग जीरो ब्रोकरेज पर है। फ्यूचर एंड ऑप्शंस में बाय सेल कर रहे हैं तो बीस बीस रुपये लगेंगे, तो, तो एक ट्रेड का सैंतालीस रुपये के आसपास लगता है, मतलब चालीस रुपये। और फिर उसके अलावा जो एस टी टी या फिर जो भी अदर टैक्स या ट्रांजेक्शन्स होते हैं उनके चार्जेस होते हैं, तो around forty seven F N O का चार्ज है। तो अगर आप Angel One पर अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उससे उसका रेफरल यूज़ करें। आप किसी भी एप्लीकेशन, चाहे आप स्टॉक हो, जीरोधा हो, ग्रो हो, किसी पर भी डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो रेफरल ज़रूर यूज़ करें। उससे होगा ये कि आपको भी प्रॉफिट होगा और आपने जिसका रेफ़र यूज़ किया है उसको भी प्रॉफिट होगा।